नमस्कार दोस्तों साहित के समाधान के मंच से मैं डॉक्टर रीता गौड आपका हारदिक स्वागत करती हूँ अभिनंदन करती हूँ दोस्तों कामाईनी के सत्र जैसा कि आप सभी जानते हैं पूरे हो चुके हैं और आज हम एक दूसरी उसी के समानांतर राष्ट विक्सित ह राष्ट्रिय सांसक्रतिक धारा से संबंधित कृति कुरुक शेत्र पर बात चीत करने ौले हैं और उसके हम मूल पाठ पर आएंगे और कुरुपशेत्र का प्रथम सर्ग जो हमारे पाठे क्रम में प्रस्तावित है उसको गहराई से पिस्तार से समझेंगे ताकि विशय वस्तु पर आधारित प्रश्णों के हम सही जवाब दे सकें तो चलिए शुरू करते हैं आज का सर्ग सबसे पहले दोस्तों जो जानना जरूरी है हमारे लिए वो है कि रामधारी सिंग दिनकर जिस प्रकार जैशंकर प्रसाद चायावाद के कवी माने जाते हैं उसके आधार सम माने जाते हैं उसी तरह से रामधारी सिंग दिनकर का संबंद आखिर कौन सी काव्यधारा से है तो आपको याद रखना है कि राश्ट्री ये संस्रतिक धारा के कवी माने जाते हैं रामधारी सिंग दिनकर आपका जन्म 23 दिसंबर 1908 को हुआ और कहां हुआ मुंगेर जनपद की सिमरिया घाट कि सिक्षा पठना विश्विद्याले से राप्त की और कारेक्षेत्र की बात करें तो आप सबसे पहले सीता मढ़ी नामक स्थान पर सब रजिस्ट्रार के पद पर नियुक्त किये गए उसके बाद आप संसद सदस्य के रूप में निर्वाचित हुए यानि राज्य सभा के सदस्य के बने और उनका राजी सभा के सदस्य के रूप में ये कारेकाल रहा 1952 से 1964 के बीच आप भागलपूर विश्विद्याले के कुलपती भी रहे और ये कारेकाल आपका 1964 और 65 के दोरान रहा और सबसे महतुपूर्ण उपलब दी रामधारी सिंग दिनकर की है कि वे भ रहा आपका 24 अप्रेल 1974 को तमिल नाडू के मद्रास नामक शहर में निधन हुआ ये तो हुआ दोस्तों रामधारी सिंग दिनकर का एक छोटा सा जीवन परिशे अब बात आती है कि कुछ एक महतुपूर्ण तथी हैं उनके जीवन से जुड़े उन पर हम एक नदर डालने ताकि यदि उन पर आधरिक प्रश्न पूछे जाएं तो हम उनके सही जवाब दे सकें तो सबसे महतुपूर्ण बात ये है कि दिनकर चायावादो तरकाल राश्री ये सांस्क्रतिक धारा की काव्य धारा के लिए कुछ विद्वान चायावादो तरकाल कहकर भी संबोदित करते हैं तो चायावादो तरकाल के उन्ही के शब्दों में स्वयम रामधारी सिंग दिनकर ने लिखा है कि चायावाद की ठीक पीट पर आये कवियों में से हैं यानि वे स्वयम अपने लिए क्या कहते हैं कि वे उन कवियों में से हैं जो चायावाद की ठीक पीट पर आये पीट पर आने का मतलब है कि छायावाद के समाप्त होते ही जो कवियों की एक नई श्रंखला आई एक नई धारा प्रारम हुई उसी धारा से जुड़े हुए कवी हैं वे ऐसा वे स्वयम कहते हैं दिनकर के कावे में अब उनके कावे की खास विशेशता क्या है दिनकर के काव कोई ने अपनी लगभग सभी रचनाओं में अपने समकालीन जीवन और समाज को उपेक्षित नहीं किया है यानि उनकी कहीं भी जहां भी उन्हें अवसर मिला है वे जीवन और समाज की समस्याओं से चुड़कर ही साहित्य स्रजन करते रहे हैं मैतली शरण गुप्त के बा आप राजय सभागे सदस्य चुने गए बहुती महतुपूर्ण बिंदु है इसे भी आप भूलेंगे नहीं आगे चैने अब बात आती है उनकी कृतियों की तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपने कविताएं भी लिखी काव्य भी लिखे मुकतक कृतियां रचनाएं भी लिखी यानि मुकतक कविताएं भी लिखी प्रबंद रचनाएं भी लेकिन उनकी जो प्रबंद रचनाएं हैं उनमें नए प्रयोग उन्होंने किये परमपरागत जो प्रबंद रचनाओं का स्वरूप हमें देखने को मिलता है वो दिनकर के काव्य में नहीं मिलता तो पहली बात तो ये कि आपने काव्य लिखे, काव्य में मुक्तक और प्रबंध दोनों प्रकार की कृतियां लिखी, आपने गीत भी लिखे, उसके अलावा आपने गर्ध्य साहित्य की बात करें, तो उसमें निबंध लिखे, लेक लिखे, आलोच ना लिखी, तो इस प्रकार क कविता लेखन और गद्य लेखन दोनों पर समान भाव से समान अधिकार के साथ लेखनी चलाई दिनकरजी ने आपकी लगभग 50 कृतियां प्रकाशित हुई लेकिन हम उनमें से केवल कुछ प्रमुक का यहां नाम उलेख करेंगे जो कि बहुत महतुपून मानी जाती है तो उ आपको समरण रहे तो रेडुका का प्रकाशन दोस्तों 1935 में हुआ हुंकार का प्रकाशन 1938 में हुआ राष्ट्रिये और सांस्क्रतिक चेतना उनकी कविता का मूल स्वर है इसे आप बुलेंगे नहीं रस्वंती 1949 में प्रकाशित हुई मिट्टी की ओर का प्रकाशन हुआ वर्ष को बिल्कुल नहीं भूलेंगे क्योंकि हम पुरुक्षेत्र को समझने के लिए उसकी प्रश्ट भूमी को जानने के लिए अपनी बात की शुरुआ तो भी सुच्छियालिक से ही करेंगे आजे चले बापो 1947 में प्रकाशित सामधेनी 1947 में प्रकाशित हुई रश्मी रथी एक बहुत ही महत्वपूर्ण कृती है आपके पाठ्यक्रम में बार्वी में कृष्ण की चेतावनी नाम से एक आईश होगा जो की रश्मी रथी का आईश बाना जाता है तो आप उसको स्मरण कर ले और रश्मी रथी 1952 में प्रकाशित हुई इसे कंठस्त कर ले कवी की बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है ये नीम के पत्ते 1954 में प्रकाशित नील कुसुम का प्रकाशन 1955 में हुआ और संस्कृती के चार अध्याए उनकी ये गध्यकृती है जो भारतिय संस्कृती के विव प्रकाशित हुई ये भी उनकी एक आलोजनात्मत गध्य से संबंदित करती है उर्वशी एक और महतुपूर्ण उनकी रचना इसका प्रकाशन वर्ष भी नहीं बूलेंगे उर्वशी का प्रकाशन 1961 में हुआ परशुराम की प्रतीक्षा ये एक अन्य महतुपूर्ण रच प्रकाशन वर्ष भी कंठस्त कर लेंगे 1963 में प्रकाशित हुई परशुराम की प्रतीक्षा इसके बाद आत्मा की आँखे का प्रकाशन हुआ 1964 में कोईला और कवित्व का प्रकाशन भी 1964 में ही हुआ शुद्द कविता की खोज नाम से उनकी एक और आलोजनात्मक कृति सा समय पर कभी रामधारी सिंग दिनकर को मिले तो सबसे पहली बात जो आपको ध्यान रखनी है कुरुक शेतर पर आपको कुछी नागरी प्रचारिनी सभापुरसकार से सम्मानित किया गया और ये पुरसकार उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा दिया जाता है ये भी आपको स् पुरसकारों और सम्मानों को देखने से हम सहज ही अनुमान लगा सकते हैं दोस्तों कि राम धारी सिंग दिनकर साहित्य जगत में हिंदी साहित्य जगत में एक ऐसे कवी का नाम है एक ऐसी शक्सियत का नाम है जिसने अपनी बहु आयामी प्रतिभा से हिंदी साहित्य जगत को नवाजा सम्मानित किया संपन्न किया सम्रद्ध बनाया अब कुरुक्षेत्र जो हमारे पाठे क्रम ने है उससे संबंदित कुछ महतुपूर्ण बिंदूओं पर बात करते हैं सबसे महतुपूर्ण बिंदू है 1946 में प्रकाशित बूलना नहीं है दूसरी बात काव्यका रूप क्या है प्रबंध क्रती है डॉक्टर नगेंद्र ने इस रचना को विचार प्रधान कविता कहकर के संबोदित किया है इस कथन को आप भूलेंगे नहीं कि डॉक्टर नगेंद्र ने कुरुक्षेत्र को क्या कहकर संबोदित किया है एक विचार प्रधान कविता कहकर के संबोदित किया है महा भारत के शांति पर जिस तरह से कामाईनी शत्पत ब्रामण पर आधारित थी उसका घटना करम उसके कथा का मूल बिंदू जो था वो शत्पत ब्रामण पर आधारित था उसी तरह से कुरुक शेत्र का जो घटना करम है उसकी मूल कथा का जो आधार है वो है महा भारत का श मस्या और उसके समाधान से संबंदित अपने विचारों की बहुत ही प्रभावशाली अभिव्यक्ति की है यहां रामधारी सिंग दिन करने अब दोस्तों दूसरी बात अगला बिंदू यह आता है कि भीश्म पितामह और युदिश्टिर के वारतालाप के माध्यम से युद् किसमें? कुरुक्षेत्र में तो किसके मध्य वारतालाप हुआ है कृती में? भीश्म पितामह और युदिश्टिर के मध्य बादशीत के माध्यम से अपने विचारों को कवी नहीं अभी रखत किया है अब प्रसंगवश एक चर्चा में आपसे जरूर करना चाहूंगी दो रचनाय हैं दोनों के रचना काल में 10-11 वर्ष का ही कुछ अंतर है 1936-36 की वो रचना है 1946 की ये तो सामान्य तोर पर देखें तो 10 वर्ष का अंतर है लेकिन उस 10 वर्ष के अंतर के बावजूद विश्व की परिस्थितियों में अंतर राश्विय जगत की इस्थिती में भारत तब भी गुलाम था और 1946 में भी गुलाम था वो रकृती जो कामाईनी लिखी गई वो प्रथम विश्वयुद की समाप्ती के बाद और वितिये विश्वयुद के पहले यानि दोनों युद्धों के बीच में लिखी गई इसलिए उसका उसका पर भी किसका भले ही महाभारत का हो लेकिन कवी ने उसी युद्ध की प्रष्ट भूमी को आधार बनाया है उसी को प्रेड़ना स्वरूब ग्रहन किया है कि आखिर यहाँ वहां कवी संदेश देता है वहां कवी सोय हुए नागरिकों को जगाने का काम करता है कामाईनी में लेकिन और हिंसा की समस्या को कवी ने बहुती सहस तरीके से संस्कृती के परिप्रेक्ष में संस्कृती की प्रश्ट भूमी पर उठा कर प्रस्तुत किया है और उसके समाधान तलाशने की कोशिश की है कामाईनी में कवी सदभाव, विश्वबंधुत्व, आनंदवाद, समरस्तावाद सभी विपरीत स्थितियों में आनंद पूर्वक जीने का संदेश देता है और यहां कवी ये प्रश्ट उठाता है कि आखिर युद्ध विश्व में आवश्यक क्यों है शान्ती स्थापना के लिए भी युद्ध क्यों करना पड़ता है यह सबसे महतुपूर्ण समस्या है जो कुरुक शेत्र कावे के माध्यम से रामधारी सिंग दिनकर ने उठाई है अब जो प्रथम सर्ग हमारे पाठ्यक्रव में है दोस्तों उसे हम उसके कथासार से परिचित होते हैं तो कथासार जैसा कि मैंने आपको बताया महाभारत की प्रश्ट भूमी पर आधारित है शांती पर्व पर आधारित है दोस्तों महाभारत का युद्ध समाप्थ हो जाता है यानि कुरुक शेत्र का युद्ध समाप्थ हो जाता है और शान्ति पर्व में महाभारत का एक पर्व है शान्ति पर्व उस शान्ति पर्व में युद्ध के बाद की स्थिति का वर्णन किया गया है और उस शान्ति पर्व में युधिष्ठिर को पश्चाताप करते हुए दुखी होते हुए बताया गया है क्योंकि उन्हें ऐसा मह से इतना भयंकर युद्ध करने के बाद इतने निरीः प्राणियों के बलेदान देने के बाद भी उनको उपलब राप्ट हुई है राजय के रूब में किया वास्तों में उनकी आकांगशा इस राजय को प्राप्ट करने की ही थी और इसी बिंदू से कुरुक्षेत्र के प् पर नजर डालते हैं महाभारत के युद्ध के पश्चात युदिष्ठिर करके पश्चात आप और उनकी आत्म गलानी का चित्रन है उन्हें कहीं न कहीं ये लग रहा है कि कुरुक्षेत्र का युद्ध करके उन्होंने सबसे बड़ी अपने जीवन की पूल की है तो वे पच स्थितियों में कभी ने इस कावि को आगे बढ़ाया है एक और पांडव है युद्धिष्टर को छोड़ कर बाती शेष जो पांडव है और उनके जो समर्थक है वो विजय का आनंद बना रहे हैं यानि हम जब कभी कोई सफलता प्राप्त करते हैं तो जिस प्रकार की से ली इतिसानंद में युदिष्टर सामिल नहीं है तक वो सबसे बड़े बांडव है और उनका नैंतिक दाईत्व है इस युद्ध के प्रति तो वे क्या कर रहे हैं इस युद्ध में हुए नरसंगहार को देखकर शोक मगन हो रहे हैं तक तक हूं और उनका जो नर्मोंड शाव और रक्तपात आदी के जो द्रश्य हैं वो भी दिखाई दे रहे हैं और वो उन्हें देखकर दुखी हो रहे हैं पीडित हो रहे हैं उन्हें बार-बार ये प्रशन दुखी कर रहा है अब ये इस प्रशन को ध्यान से देखेंगे उन्हें बार-बार ये प् साथ शांती और सुख से अपना जीवन व्यतीत करें प्रजा भी सुख और शांती से रहे और बेभी अपने परिवार में सुख और शांती से रहे लेकिन युद्ध में विजय मिल गई राज्य मिल गया लेकिन सुख और शांती जो उनका मूल लक्षे था वही उस युद्ध क के साथ ही समाप्त हो गया यानि युदिष्ठर के मन में बार-बार ये प्रश्न उत्रा है कि जो सुख और जो शांती उन्हें इस युद्ध के माध्यम से चाहिए थी वो तो उन्हें मिली नहीं बलकि दे अपने भाई बंधों को भी खो बैठे जो इस युद्ध में प्राणों की बली दे दी आगे चलते हैं युदिष्ठर रक्त रंजित महाभारत के युद्ध के समाप्त होने पर पीड़ित क्योंकि उन्हें पीड़ा दे रहे हैं वो शव वो रक्त पात जो उन्हें युद्ध की भूमी में दिखाई दे रहा है विछुड़ गए अपन में रखना है क्योंकि यहीं से ये महाभारत के युद्ध के प्रसंग में जो बात कवी ने उठाई है युद्ध और हिंसा की समस्या की वही बात यहां समकालीन संदर्ब से जुड़ती है यानि कवी ने 1946 के वर्ष में जब ये कृती लिखी जब की 1945 में दृती ये महायुद समाप्त हो चुका था उसके रक्तपात के दृष्ट कवी के हिर्दय पर अंकित थे दूसरी और भारत में अंग्रेजों का शोशन उनके अस्याचार दिनों दिन बढ़ते जा रहे थे स्वतंत्रता आंदोलन अपनी चरम सीमा पर था क्योंकि इसके ठीक एक वर्ष माद हमार क्रूर नीतिग्य नीतिग्य से मतलब है राजनीतिग्य और किस प्रकार के राजनीतिग्य का संके जब हम मूल पाठ पढ़ेंगे व्याख्याएं पढ़ेंगे तब आपके सामने ये बात मिल्कुल सपष्ट हो जाएगी वे राजनीतिग्य यो राजनीति के माध्यम से अप ओले ही उन स्वार्थों की पूर्थी करते समय कितने भी निरीह प्राणियों की निरपराध प्राणियों की बली क्यों न चड़ जाए उन्हें उस पास से कोई पर्क नहीं पड़ता, तो उन राजनीतिग्यों की बात कर रहे हैं जो युद्ध को अपनी स्वार्थ पूर्थी का माध्यम बनाते हैं अगला बिंदू उस नीतिग्य का हर्दय नीतिग्य यानि नीतिग्य से संबंध राज नीतिग्य से है आप इस तरीके से ग्रहन करेंगे उस नीतिग्य का हर्दय कौन नीतिग्य जिसने युद्ध की प्रेड़ना दी युद्ध को आग बनाया तो वह स्वयम युद्ध नहीं करता, राजनीतिग्य केवल अपने मोहरे विछाता है, वो स्वयम युद्ध नहीं करता, समकाली इन संदर्व है, किस प्रकार के राजनीतिग दाव पेच उस समय 1946 के समय में और उससे पहले अंतर्राश्ट्री या जगत में खेले जा रहे थे, उन मातर है, एक प्रदर्शन मातर है, एक दिखावा मातर है, असली उद्धेश उसका क्या है, असली उद्धेश है अपने छोटे-छोटे स्वार्भों को पूरा करना, युद्ध के बाद वह उन पत्नियों और माताओं के नाम पर सम्मान लेता है, कौन सी पत्नी, जिसका पती युद्ध के दौरान अपने प्राणों की बली देने में पीछे नहीं अटा, यारी जिसने युद्ध में अपने प्राणों की बली दे दी, वे माताओं जिन्होंने अपने पुत्र देश के नाम पर बलिदान कर दिये, उनके नाम पर वो सम्मान लेता है, जिन्होंने अप स्वार्थ लोलूप नेताओं की कुटिल एवं हिंसक भावनाओं को छिपाने का आवरन मात्र है यानि देश के सम्मान की आड में इस बात की आड में वे वास्ताओं में अपनी कुटिल राजनीतिक चालों को छिपाया करते हैं दिखाते हैं कि वे देश के सम्मान के लिए ये या द्वेश से भरी हुई शत्रुता को समाप्त करने का एक मात्र उपाय युद्ध ही है। जिसे इस कृति के माध्यम से राम थरी सिंग देंकर ने हमारे सामने प्रस्तुत किया है। इस लिए वो क्या कहते हैं कि ये जो मनुष्य है कौन सा मनुष्य जो युद्ध लड़ रहा है और जो युद्ध करवा रहा है। इस लिए वे पहले किये गए युद्ध की पीड़ा भूल कर पुन है युद्ध की ओर प्रवर्थ हो जाते हैं। थोड़े दिन एक युद्ध होने पर पश्चाताप करते हैं लेकिन उसके बाद जब दूसरा अक्सर आता है वे फिर से सारी पुरानी बाते हैं, सारी पुरानी पीड़ाएं भूल कर नए सिरे से युद्ध के लिए तक पर हो जाते हैं। इस सर्ग में कविने द्रोपदी के 13 वर्षों से खुले केशों की प्रतिशोद से भरी हुई घटना, भीम के द्वारा दुशासन की छाती का लभू पीरे और भीम के द्वारा द्रोणाचारे के पुत्र अश्वत्थामा के शीश की मणी निकाल कर द्रोपदी को देने की घ अंकेत किया है, इस बात को ध्यान में रखेंगे, इन सभी घटनाओं का जिक्र प्रथम सर्ग में आता है, महाभारत के युद्ध में कौरवों का पूर्ण नाश हो गया, अब उनकी मृत्य पर आंसु बहाने, उनका श्राद्ध करने के लिए केवल व्रधा माता, गांधार और नेतरहीन, पिता, धृतराश्ट्र ही शेश रहे, कैसी विडम बना है कि जिस राज्य के लिए, जिस एहंकार की पूर्ती के लिए, एहंकार के पोशन के लिए युद्ध लड़ा गया, उस में सारे के सारे पुत्र ही बली चढ़ गये, देश के सम्मान के नाम पर, अब यह हर्षधनी, कौन सी हर्षधनी, जिसकी शुरुआत में चर्चा हुई थी, जो पांडमों के शिविर से जो हर्ष की आवाजें आ रही थी, उसकी बात की जा रही है, अब यह हर्षधनी वास्तों में शेश रहे गए, जो जीवित बचे हैं युद्ध के बाद, उन स्वपन की तरह सारहीन दिखाई देता है, यानि उन्हें लगता है, कि जिस युद्ध को वो इसनी कतपरता से लड़ते रहे, अब तुर्योधन उन्हें स्वपन में आकर ये कह रहा है, कि जिस युद्ध के लिए तुम लड़ रहे थे, जिस राज्य के लिए तुम ने वो और अधिक बढ़ जाता है अब तुम विजय पराजय के प्रश्न का हल धूनते रहो मानो दुर्योधन युदिश्ट्र से कह रहा है कि अब तुम विजय के बाद कौन विजय हुआ कौन पराजित हुआ उस प्रश्न का हल धूनते रहें क्योंकि तुम कहने का अभिप्राय क्या है कि तुम तो विजय होकर भी पराजित हो गए क्योंकि तुम्हारे सगे संबंधी बंधु बांधक सब मृत्यू की गोध में सो गए और पश्चाताप और मानसिक पीड़ा से भरे इस विजय के उपहार का आनंद लो उन्हें ऐसा प्रतीत होता है मानुदूर्योधन मृ युद्ध के माध्यम से शांती चाहते थे सदभाव चाहते थे लेकिन पहत उन्हें मिला ही नहीं जिस शांती को मैं युद्ध से क्राप्त करना चाहता था वह शांती और सोहार्द शत्रूं की मृत्यू के साथ ही हवा में उर गए और बदले में मुझे व्यंग और जाता आप, पांच असहिष्णू मनुष्य यानि पांच पांडवों की आपसी द्वेश की जो भावना थी, कौरवों और पांडवों के प्रती, उसने इस युद्ध को जन्व दिया और इस सारे राज्य को जो विस्तरित इतना मजबूत इतना शक्तिशाली राज्य था उसे पूरी तहस से तहस नहस कर दिया। ये सोचते हैं कि क्या मैंने युद्ध इसलिए किया था कि प्रिया द्रौपदी सुंदर वस्त्रों से सुसजित रहे और हम सभी भाई एहंकार युक्तो कर राज्य का सुख हो गए क्योंकि उसके बाद युद्ध के बाद जो उन्हें प्र संकृत होकर मेरी प्रिया द्रौपदी मेरे सामने रहे और हम सब भाई अपने एहंकार से भरे हुए भरकर इस राज्य का आनंद ले इसका सुख हो गए रक्त पात से प्राप्त इस राज्य को कि अब अगले ही क्षन उनके मन में फिर एक विकल्प उठता है कि ये तो जो र रक्त पात से इतने भयंकर इशन रक्त पात से जो राज्य मूझे मिला है क्या मैं उसका आनंद पूलवक भोग कर पाऊंगा उनकी स्मृती में अभिमन्यू का बलिदान और जब वो यह ऐसा सोचते हैं बंदू बांधमों की बात सोचते हैं तो अभिमन्यू के बलिदान की पीड़ा उनके हिर्दय में जाग जाती है और वे अपने हिर्दय पर असेहनिय बोज का अनुभव करने लगते हैं उन्हें लगता है कि मानों उनके हिर्दय पर किसी ने पत्थर रख दिया है क्योंकि वे अभिमन्यू के बलिदान को भुलाए नहीं पूलबा रहे इसके प हो जाती है कि अब उनके सामने प्रश्ण हैं दो रास्ते हैं कि मैं इसका आनंद मनाओं जो मुझे विजय प्राप्त हुई है या मैं पश्चाताप की अगनी में डूबा रहूं और युद्ध के बाद जिस शांती की कामना मैंने की थी मैं उस शांती की को अपने भीतर महस जाते हैं और दोस्तों पितामे के पास जाने की बात कहकर ही वे पितामे के पास जाने की बात कहते हैं और यहीं पर प्रथम सर्व समाप हो जाता है तो दोस्तों यह हुआ संग्षेप में प्रथम सर्व का साराइश अब हम शुरू करते हैं अपना मूल बाठ तो सबसे पहल है पुरुप्षेत्र के प्रथम सर्थ की पहली कोउसी है तो आप याद रखेंगे वह कौन रोता है वह कौन रोता है वहboo जिस लिखा है नौ जवानों के लहू का मोल है प्रत्य किसी बूढ़े कुटिल नीतिग्य के व्यवहार का जिसका हर्दय उतना मलिंच जितना की शीर्श वलक्ष है अब देखे दोस्तों यहां क्या बात कही जा रही है यहां बात की जा रही है कि इतिहास के अध्याए का मतलब है इतिहास के पन्ने, कभी कहते हैं कि इतिहास के पन्नों में बहुत सारी युद्ध की कहानिया भरी हुई हैं, उनका वर्णन किया जा रहा है और उन कहानियों के भूल में बहुत सारे लोगों की पीडाएं हमें दिखाई देती हैं, पीडाएं हमें हमारे सामने अभिव्यक्त ह तो ऐसी स्थिती में कभी प्रश्न करते हैं कि आखिर इतिहास के उन पन्नों में कौन व्यक्ति रो रहा है जिसके रोने की आवाज जिसकी पीड़ा हम तक पहुच रही है जिसमें लिखा है नौजवानों के लहू का मूल है और उन पन्नों में जो कहानी लिखी हुई है की प्रत्य किसी बूढ़े कटिल नीतिग्य के व्यावर Yudhva का और ये यूद्ट की स्तिक कप पैदा होती है जब हम किसी बूढ़े यानि अनुभवी बूढ़े से मतलब यहां पर अनुभवी यानि जिसे राजनीति का बहुत अधिक अनुभव है ऐसे किसी बूढ़े कुटिल यानि चतुर नीतिग्य यानि राज नीतिग्य मैंने आपको बताया था राज नीतिग्य के बातों पर उसके व्यवहार पर यानि उसकी बातों पर प्रत्य यानि विश्वास करते हैं हम अपने आपको युद्ध में जोक देते हैं यानि वे इतिहास की बात कर रहे हैं कि इतिहास में जितने भी युद्ध हुए उन युद्धों के मूल में कोई न कोई कुटिल और अनुभवी राज नितिग्य की कूट नीति विद्यमान थी और उस कूट नीति की बातों पर विश्वास करके जो नौजवान थे वे उस युद्ध की आग में पूद पड़े और उन्होंने विजय प्राप्त करने के लिए अपने देश के सम्मान के नाम पर अपने प्राणों की आहुती दे दी और वही पीड़ा क्योंकि वे जो नौजवान वहां बलिदान हुए व युद्ध हमेशा पीड़ा को जन्म देते हैं युद्ध हमेशा पश्चाताप और आत्मगलानी को जन्म देते हैं उनसे शांती प्राप्त नहीं की जा सकती क्योंकि ऐसा प्रयास इतिहास के युद्धों में अनेक बार हुआ जब देश के सम्मान के नाम पर बड़े आई सदभाव नहीं आया आया तो केवल राज या सीमा विस्तार या फिर रोने के करून करंदन की आवाजे यानि पीड़ा जिसका हर्दय अब ये कौन से कुटिल राजनितिग्यों की बात करें कि जिनके हर्दय उतने ही मलिन हैं मैले हैं यानि दूशित भावनाओं से श्वेत का यहां हम सांकेतिक अर्थ द्रहन करेंगे उज्वल यानि तेजस्वी कि वो जो अनुभवी राजनितिग्य है कुटल कुटिल उसका मस्तक यानि उसका मस्तिष्ट जितना तेजस्वी है जितना उज्वल है जितनी बड़ी-बड़ी बातें उसे करनी आती है अपनी गुद्धी के द्वारा उससे कहीं अधिक मलिंता दूशित विचार उसके हृदय में विध्यमान है तो दो परस पर विरोधी स् अलंकार है तो यहां पर किस वात की और संकेत किया जा रहा है कि वो अपने मस्तिष्क जिसका मस्तिष्क बहुत तेजस्वी है उस मस्तिष्क का उस विचारों का सहरा लेकर वह प्रदर्शन तो वो राजनीतिक ये करता है कि हम देश के सम्मान के लिए इस युद्ध को कर र या तो सामराज्य विस्तार की दृष्टी से हुए या एहंकारों के टक्राव की दृष्टी से हुए तो ये एहंकारों का टक्राव और सामराज्य विस्तार की जो बात है वो देश के सम्मान से बहुत छोटी है तो ये उन राजनीतिग्यों के मलिन हर्दय की और संकेत करती है उसी प्रष्ट भूमी को यहां पर अभिव्यक्त कर रहे हैं रामखारी तिंग दिनकर आगे चने जो आप तो लड़ता नहीं अब वो कुटिल राजनीतिग्य कितना चतुर है स्वेव युद्ध लड़ने नहीं जाता अपने प्राणों को सुरक्षित रखता है लेकिन कट आश्वस्त जाते हैं यानि वेकिष्ण अपने प्राणों की बली देदेते हैं क्यों कि क्या सुथ कहा गया है उन्हें कौन सा रास्ता दिखाया गया है कि देश के सम्मान के लिए युद्ध किया जा रहा है जबकि वास्तों में ऐसा नहीं है तो वो य November के सम्मान के नाम पर किशोरों की बली चढ़ा देता है आश्वस्त और फिर जब युद में विजय प्राप्त हो जाती है तो बिल्कुल आश्वस्त होकर तसली से बैठ कर युद पर विचार करता है कि उससे क्या उपलब्दी प्राप्त हुई तो वो ये सोचता है शोनित बह रत तो बहा युद में कोई बात नहीं लेकिन गई बचलाज सारे देश की और दिखाने के लिए क्या कहता है कि बहुत खून खराबा तो बहुत हुआ ये युद्ध में हमारे बहुत सारे सैनिक हताहत हो गए प्राणों की बली दे दी उन्होंने लेकिन हमारे लिए देश का सम्मान बचाना आसान हो गया हम युद्ध के माध्यम से अपने देश के सम्मान की रक्षा कर सके लेकिन यहां पर प्रश्ण चिन इस बात का संकेत तक ह चाहते हैं कि वह राजनीति के अपने भीतर कितनी दूशित विचारधाराएं पन पे हुए है पाले हुए है क्योंकि वो देश के सम्मान के नाम पर नौ जवानों की जीवन से खेल रहा है आने चलें यहां प्रश्नलंकार हो गया है और तब सम्मान से जाते गिने हैं नाम उनके देश मुख की लालिमा है बची जिनके लुटे सिंदूव से और फिर क्या होता है युद्ध समाप्त हो गया कुटिल राजनितिग्ये क्या सोचा कि शोणित तो बहा रत्त तो बहा लेकिन कम से कम मेरे देश का सम्मान तो भच गया जो देश के सम्मान की बात केवल और केवल प्रदरशन है दिखावा है वास्तविक्ता नहीं है तो तो उसके बाद जब ऐसा सोचता है उसके बाद वो सम्मान से उन सभी लोगों के नाम लेता है, जो देश मुक्ष की लालिमा से अर्थ है, देश का सम्मान, देश की प्रतिश्था, जो देश का सम्मान है बची जिनके लुटे सिंदूर से, जिन इस्त्रियों के पती ने, अपने पतियों ने अप युद्ध भु उसके बाद प्रदर्शन इतरों के नाम पर अपने पुत्रों की बली दे दि नामपड़ी उन शासक जो कुटिल राजनीतिग्य है वो क्या सोचता है कि मेरे देश का सम्मान बच गया और फिर उन वीरों के नाम गिनता है जिन वीरों ने अपने प्राणों की बली दे दी और ऐसा करके ही वो अपने करतवी की इतिश्री समझ लेता है आगे चले इश जाने देश का योगों के प्राणों की बली दे दी गई युद्व में वह वास्तविकता थी वास्तों में युद्व का कारण था या कारण कुछ और था यही प्रशन यहां अभिव्यक्त किया गया है इश जाने यानि इश्वर ही जाने देश का लज्जा विशे तत्व है कोई की केवल कि ये देश की लज्जा, देश के सम्मान का जो मूल कारण है, जो विशय है, वो वास्ताओं में कारण है, मूल कारण है युद्ध का या केवल और केवल आवरण यानि दिखावा है, यानि प्रदर्शन मात्र है, उस हलाहलसी कुटिल द्रोहागनि का, किसको छिपाने देखि तो कभी बता रहे हैं कि ये किस का आवरण है, किस चीज को इस देश के सम्मान के आवरण के नीचे छिपाया जा रहा है। जो कोटिल द्रोहागनी, द्रोहागनी का अर्थ होता है इरश्या की अगनी। यानि विश्य के समान क्रतीब होती है, इसलिए कभी ने यहाँ हलाल को कुटिल द्रोहागनी को हलाहल सी कहा है। प्रश्ण पूछा जा सकता है कि हलाहल सी किसे कहा गया है या किस इसका उप्मे क्या है। तो आप ध्यान रखेंगे, द्रोहागनी को हला हलती कहा गया है, यहां उपमा अलंकार है, इसका आवरण है, दूसरा, जो कि जलती आ रही चिरकाल से, और यह द्रोहागनी कैसी है, यह अभी नहीं उत्पन हुई साधुनिक काल में, बल्कि यह अनाधी काल से, बहुत पुरान नाइकों के पेट में जठरागनी सी, और यह द्रोहागनी कैसी है, यह द्रोहागनी एक तरफ तो हलाहल सी है, दूसरी और जठरागनी के समान है, यहां भी उत्मा अलंकार हो गया, जठरागनी जब हमें बहुत तेज भूग लगती है दोस्तों, तो हमारे पेट में जो करनी इश्या की आग सभ्यता के जो सभ्यता के अग्रणी कौन नेता राजनीतिग्या सभ्यता के आवरण है ये देश की सम्मान की बात करना यानि दो चीज़ों का आवरण हो गया कुटिल द्रोहागनी का और स्वार्थी और लाल्ची मनोगृति का तो इस बात को आप जान में रखेंगे कवी ये कहना चाहते हैं यहां पर कि इस देश के सम्मान के नाम पर वास्ताओं में वो कुटिल राजनी तेगे जो युद्ध की सारी भूमिका बनाते हैं युद्ध लड़ने के लिए लोगों को प्रेवित करते हैं वे वास्ताओं में अपने हरदय में अपनी आग जो जल रही है उनके हरदय में इर्शा की उस आग के माध्यम उसको छिपाने का प्रयास कर अपने उस आज को छिपा कर अपने स्वार्थ और अपने लालच को पूरा करना जाते हैं देश के सम्मान का तो केवल प्रदर्शन मात्र किया जाता है मूल कारण देश के सम्मान की रख्षा नहीं होता बलकि मूल आए होता है अपने स्वार्थ की चिद्धी करना, आगे चलते हैं विश्व मानव के ह्रदय निर्द्वेष में मूल हो सकता नहीं द्रोह आगणी का अब कभी अपने ह्रदय चिंतन कर रहे हैं कि ये द्रोह की अगनी जो है इरश्या की जो अगनी है वो वास्तोंमें युद्ध का कारण बनती है क्योंकि एश्या जब अनादि काल से लोगों के मन वो निर्द्वेश है यानि द्वेश से रहित होने का मतलब है कि शुद्ध भावनाओं से युक्त है तो ऐसी स्थिती में अगर विश्व के मनुष्य का अगनी है उसकी जड़े इसमें नहीं हो सकती यानि मनुष्य के हरदय में द्रोह की अगनी का निवास स्थाई रूप से नहीं हो सकता इसका कोई न कोई और कारण है इसकी जड़े कहीं और विद्यमान है चाहता लड़ना नहीं समुदाय है और आगे कभी कहते हैं कि ये जो मानव समुदाय है ये वास्तों में स्वयम युद्ध नहीं करना चाहता बलकि फैलती लप्ते विशैली व्यक्तियों की सांस से ये पंग्ती बहुत नहीं तुपूर्ण है इस पर प्रशन पूछा जा सकता है अब इसका अर्थ क्या है वो कहता है कि वास्तों में ये मानव समुदाय युद्ध नहीं लड़ना चाहता क्योंकि उसका ह्रदय तो पवित्र है शुद भावनाओ से युख है लेकिन वास्तों में ये युद्ध की आग की जो लबते हैं जो विशैले व्यक्तियों की सांसों से खैलती हैं विशैले व्यक्तियों की सांसों का मतलब क्या हुआ दूशित स्वार्थ संपन विचारधारा अब विचारधारा को सांस से क्यों जोड़ा गया है क्योंकि हम जब बोलते हैं दोस्तों तभी हम दूसरे के सामन अपने विचार अभिव्यक्त करते हैं और बोलते हैं तो हम सांस भी लेते हैं तो सांसों को विचारधारा से यहां पर इसलिए जोड़ा गया है तो इस पंक्ति का क्या अर्थ है इस तरह का प्रश्न परिक्षा में पूछा जा सकता है तो फैलती लपटें विशैली व्यक्ति विचारधारा के कारण समाज में पैलती है और सारे समाज को सारे मानव समुदाइ को युद्ध में जहौक देती हैं अगे चले अब कभी कहते हैं कि जब भी कभी कोई युद्ध आयोजित होता है तो हर युद्ध से करने से पहले मनुश्य जो युद्ध करने जा रहा है उसके मन में दुविधा होती है दुविधा यानी दुविधा युद्ध उचित है या अनुचित ये दुविधा उसके मन में होती है एक और क्रोध होता है, दूसरी और उस क्रोध के फलसरू पुत्पन दुविधा होती है, क्योंकि क्रोध हो गया, युद्ध का निर्णे ले लिया, लेकिन ये युद्ध कितना उचित है, कितना कल्यान कारी है, कितना फाइदे मंद होगा, उससे हमें क्या उपलब्ध होने व उन सभी युद्नों से पहले मनुष्य के महर्दय में उत्पन जो दुविधा की सिती है युद्ध के विशय में कि युद्ध हो या ना हो संगत है या असंगत है उसे किस से लड़ना पड़ता है क्रोध से लड़ना पड़ता है उस कुटिल राजनीतिग्य के क्रोध से और ये दुविधा किसकी है ये दुविधा है युद्ध के से जुड़े हुए मानव समुधाय की दुविधा क्रोध किसका है क्रोध है कुटिल राजनीतिक्यका इनको आपस में लड़ना बढता है हर युद्ध के पहले मनुध है सोचता प्रत्येक युद्ध के शुरू होने से पहले मनुज यानि मनुष्य। मनुष्य ये सोचता है कि क्या केवल और केवल इस सारी समस्या जो जगत में है उसे सुल्झाने का एक मात्र अमोग यानि अचूक जो शस्र है वो क्या केवल और केवल युद्ध ही है यानि हमारे विश जशुत मनोवरत्यां एक दूपने से तक्राती है। जो भी एहंकार तक्राती है। क्या उनस साथ को दूर करने का एक मात्र equivSt? अच्चू. अच्चू. उफाय अमोग अस्त? क्या है। किया केवन युद्ध ही है। या युद्ध के ब्रगाहंडिक्त ब्रणा प्रस्तुत किया केवल प्रस्तुती करण का कथा का पर्था मूल उद्देश्य वही है तो इस बात को आप ध्यान में रखेंगे पुरुख शेत्र का मूल प्रश्न है ये अन्याय का अपकर्ष का विश्का गरल में दू होका और किस का उप्चार करना है जो अन्याय फैल रहा प्रस्वी पर, जिस पतन के कारण लोग दुखी है, जो विश्विचारों का फैल रहा है, दूशित विचार फैल रहे हैं या जो गरल, गरल का मतलब होता है विश्व, विश्व से युक्त जो विद्रो या इरश्या का भाव जो उत्पन हो रहा है, जो विशैला, मलिन, पु कर हमारे सामने, आगे चलते हैं, लड़ना उसे पढ़ता मगर, लेकिन ये सारे प्रशन होते हैं, दोविधा होती है, लेकिन कुटिल राजनीतिग्य के इशारों पर उसके प्रभाव में आकर देश के सम्मान के नाम पर प्रत्यक मानव समुदाय को लड़ना पढ़ता है, और जब वो उस युद्ध में विजय प्राप्त कर लेता है और जीतने के बाद भी इस और का मतलब है और कई बार लए बिठाने के लिए यहाँ पर और को इस प्रकार कविता में संग्शिप्ट कर दिया जाता है तो इसका आर्थ है और और जीतने के बाद भी रण भूमी वेवे देखता है सत्के को रोता हुआ और जब वो विजय प्राप्त कर लेता है वो मानव समुदाए तो वो युद्ध की भूमी में सत्के को रोता हुआ देखता है सत्के की रोने का मतलब क्या है जीवन मूल्य जीवन मूल्यों को शती ग्रस्त देखता है यानि पीडित देखता है उनका जीवन मूल्यों को किस प्रकार उनका दमन किया गया ये इस्थिती वो युद्ध के शेत्र में देखता है क्योंकि युद्ध के बाद भी जीवन मूल्य कहीं दिखाई नहीं देते जिन सुंदर मान दिखते हैं तो केवल रख्थ पात के अवशीश वह सत्य है जो रो रहा इतिहास के अध्याएं में अब देखिए पहले पहला जो पध्यांश था उसमें जो प्रश्ण उठाया था दिंगर ने वही उस प्रश्ण का उत्तर यहां दिया जा रहा है कैसे शुरुआत हुई थी वह कौन रोता है वहाँ इतिहास के अध्याये पर तो वो जो प्रशन उठाया था उसका उत्तर है वह सत्य है जो रो रहा इतिहास के अध्याये में की इतिहास के पन्नों में जो रोता हुआ दिखाई देता है जो वेदना हमें उन युद्धों के वर्णन को पढ़कर अपने ह करदाया में महसूस होती है बास्ताव में वेतना सत्य के आहत होने की है, विजई पुरुष के नाम पर कए जैचड नयन का डालता। और क्या होता है कि जो विजयी पुरुष होता है उसके नाम पर क्या करता है कीचड नयन का डालता यानि मन में बुरे भाव है उस युद्ध के प्रती उसकी विचारधारा जो कुटिल राजमीतिक के है उसकी विचारधारा के प्रती लेकिन फिर भी कीचड नयन का डालता या आगे चलते हैं. उस सत्के के आघात से है जंजना उत्टी शिराये प्राण की असहाइपी और क्या होता है कि वो जो सत्के कौन सा सत्के, सत्के से यहाँ पर आप लेंगे मानव पूले, हर जगाे सत्के को मानव मूल्य के रूप मे देखेंगे, क्योंकि वास्तविक जो खापना करने की कोशिश करते हैं पुटिल राजनीते के प्रदर्शन करते हैं लेकिन वास्ताओं में मानव मूल्य कभी थापित होते ही नहीं अगर हो तो एक युद्ध समाप्थ होने के बाद ही सौहार्द और मैत्री पूर्ण वातावरन हो जाए विश्व में जो कि होता न पर चोट लगते हुए देखते हैं तो क्या होता है कि हमारी जो शिराएं हैं हमारी जो नसे जो नसे हैं वे जंजना उठती हैं उनमें एक आक्रोश सा उपन हो जाता है प्राण की असहाय सी लेकिन दूसरे ही खशन वे क्योंकि उनके हाथ में कुछ भी नहीं आए वे कुछ उपाय है ही नहीं सहसा विपंची लगे कोई अपरिचित हाथ जो वहतिल मिला उठता मगर है जानता इस चोट का उतर न उसके पास है तो क्या विपंची का मतलब होता है वीना अब वो कहते हैं कि इस तरह की पीड़ा धरदय में उत्पन होती है जब युद्ध में घूमी म मानव मुल्यों को चोट ग्रस्प होते हुए देखते हैं तो उसकी सुलना किस से कर रहे हैं कभी कभी कह रहे हैं कि जैसे कोई वीना हो और उस पर जिस व्यक्ति को वीना बजाने नहीं आती उसका हाथ उस वीना के तारों पर पड़ जाए और उससे जो एक बिगड़ा वा विकृत सा स्वर निकलेगा बैसे ही स्वर हर युद्ध के बाद हमारे समाज में गूंजा करते हैं यानि समाज युद्ध के बाद मानव गुल्यों की साबना करने में सफल नहीं होता बलकि और बहुत सारी विकृतियों को जन्म देता है तो ये सारी स्थितियां देखक जो मानव समुदाय है वो तिल्विला होता है उसके घृदय में क्रोध की आक्रोश की अगनी जलने लगती है लेकिन फिर वो शांत हो जाता है क्यों प्राण की असहाइसी से इस पंक्ति को जोड़ेंगे इसलिए शांत हो जाता है क्योंकि वो जानता है है जानता इस चोट का करने का जो sobot जवाब देने का कोई सामर्थ नहीं है कोई करीका उसके पास नहीं है सहसा हर्दै को तोड़ कर करती प्रतिद्वनी प्राण गत अनिवार्य सत्यागात की नरका बहाया रत हे भगवान मैंने क्या किया लेकिन मनुझ के प्राण शायद पत्सरों के हम इअब युद्ध समाप हो जाता है तो कैसी विढंबना है कि मनुझ ये इतनी जल्दी अपनी सारी सीड़ाएं भूल जाता है हर युद के बाद मानव समुदाय पश्चाताप करता है, युद से पहले मानव समुदाय के मन में दुविधा उतपन होती है, लेकिन उसके बाद भी वो अपने आपको फिर दूसरे युद में जौँध देता है, उसी मनो वरति की ओर यहां संकेत powerी आ जा रहा है, वो कहते है सहसा हरदय को तोड़ कर कड़ती मतलब निकल प्रतिध्वनी प्राण गत अनिवार सत्या घथ की दूसरे एक्षन उसके हरदय से जब वो युद्ध की विभीशिका को देखता है तो उसके हरदय से सत्य के आघहात की अनिवार अनिवार जितका निवारण न किया जाता जिसको रोका न जाता के बिल्कुल सरण शब्दों में लिखनेंगे ऐसे सत्य के आघहात पर चोट पढ़ने से ऐसी रदय से प्रतिध्वनी निकलती है यानि विद्रोह सा अक्रोश सा उत्पन होता है कि हमने आखिर ये युद्ध किया ही क्यों नर का और क्या प्रतिध्वनी निकलती है कि हमने विर्थी इस युद्ध की भूमी में मनुष्यों का इतना सारा रच्ट भरभाया हे भगवन हमने ये क्या किया यानि हम युद्ध के बाद उस नर सिंहार को देखकर जो मानव समुदाय है वो कैसा हो जाता है पश्चाताप ग्रस्त हो जाता है और वहीं पश्चाताप युद्धिर को पीड़ित कर रहा है गुरुपशेत्र में उसकी अभिव्यक्ति मानव समुदाय के पश्चाताप के माध्यम से यहां कभी प्रस्तुत कर रहे हैं लेकिन मनुष्य के प्राण फिर कभी दूसरी तरफ कहते हैं लेकिन ये पश्चाताप करता है युद्धि के बाद हर व्यक्ति लेकिन दूसरे हिक्षन शायद कभी कहते हैं कि मनुष्य के प्राण शायद पत्थर के बने हैं यानि मनुष्य संभवत है संवेदनाहीन है संवेदनाहीन इतलिए है क्योंकि वो दूसरों की पीड़ा को शनबर के लिए अपने हिर्दय में महसूस करता है और उसके बाद फिर उस पीड़ा को बिलकुल भूलकर वही कारे दुबारा से दोहराने लगता है फिर आज चले इस दंश के दुख बूलकर और कौन सा दंश है वो जो युद के मैं नर संगहार हुआ जिसका पच्चा ताप था जिसकी पीड़ा उसके हरदय में मौजूद थी उस दश को उस पीड़ा को के कश्ट को फोड़े दिन वही मानव समुदाए भूल जाता है और फिर क्या करता है मानक समुदाए, फिर से युद्ध करने के लिए तकपर हो जाता है, अपने प्राणों को नयौचावर कर देता है और फिर जब सफलता मिल जाती है, तो फिर पश्चात आपके अश्रू बहाता है ये मानव स्वभाव है इसलिए कभी क्या कह रहे हैं कि ऐसा लगता है मानो मनुष्य के जो प्राण है वो पत्थर के बने हुए हैं सम्वेद नाहीन है क्योंकि बहुत अधिक समय तक कि कोई भी पीड़ा उसके हरदय पर अपना प्रभाव जमाकर रख ही नहीं पाती जल्दी से वो स्पीड आपको भूल जाता है और वापस फिर वही भूल वही गलती दोहराता है आगे चले योही बहुत पहले कभी कुरुप भूमी में देखिए ये पूरी प्रश्ट भूमी हो गई है अब समकालीन परिदेश की अभिव्यक्ति कर दी यहां पर कभी ने अब कभी दिन कर आ रहे हैं किस पर कुरुप शेत्र के युद्ध पर योही बहुत पहले कभी कुरुप भू की बात की उसी तरह से कुरुक्षेत्र की भुमी में बहुत से वर्ष पहले नर्मेद यानि नर्संगहार का ये कार्यत पूरा हुआ था संपन हुआ था यानि कुरुक्षेत्र के मैदान में भी बहुत वर्ष पहले एक ऐसा युद्ध हुआ था जिसमें भीशन नर्संगहार हुआ था बहुत सारा रक्त पात हुआ था पीकर लहू जब आदमी के वक्ष का बजरांग पांडव भीम कामन हो सकवा परिशांत था जोगे आपको याद होगा कि पांडव ने कसम खाई की कि जब तक वो दुशासन की छाती का लहू नहीं पीलेगा सब तक वो जैन से नहीं तो उसी प्रसंग की और यहां संकेत किया जा रहा है कि पीकर लहू जब आदमी के वक्ष का कि जब आदमी से मतलब है यहां पर दुशासन प्रशन पूछा जा सकता है दुशासन की छाती का लहू आदमी के वक्ष का वजरांग पांडव भीम का मन पूचुका शांत था कि जो शपत वज्र के समान अंगों वाले यानि कठोर अंगों वाले कठोर से मतलब शक्तिशाली वज्रांग यानि शक्तिशाली अंगों वाले पांडव भीम ने जब अपनी संकल्प के अनुसार अपनी प्रतिग्या के अनुसार दुशासन की छाती का लहू पी लिया तब उनक इसने समय से द्रोहों की अगनी उनके हरदय में जल रही थी वो जब शान्त हो गई उसी परिस्टिती की और यहां संकेत किया जा रहा है। और जब वरत्मुक्त केशी द्रौपदी मानवी अत्वा जलित जागरित शिखा प्रतिशोध की दांत अपने पीस कर अंतिम क्रोध से रक्त वेनी कर चुकी थी केश की केश जो तेर है बरत से थे खुले आपको यह भी याद होगा कि केश खीच कर बालों से पकड़ कर खीच क सफ़ा में लाया था जब तक अपने केशों को उसके लहू से नहीं धोलूंगी तब तक मैं इन केशों को बाँड़ोंगी नहीं तो इस बात से क्या कहना चाहिए है कभी कभी यह कहना चाह रहे है कि देश के सम्मान के नाम पर इन छोटे छोटे शुद्र स्वार्थ द्रौ संगहार महाभारत के युद्ध के रूप में किया गया और ऐसा ही हर बार इस मानव कृष्टी में होता है तो वो कहते हैं कि और जब वरत्मुक्त केशी द्रौपदी वरत्मुक्त केशी किसे कहा गया है प्रश्न पूछा जा सकता है यानि इसका अर्थ है केशी मतलब बालों मतलब बालो को रखने का संकल्प करने वाली ध्रौपदी वो मनुष्य थी मस्त्री थी नारी थी या ज्वलित जागरत शिखा प्रतिशोध की या वो बदले की आग बदले की आग की एक जलती हुई जीती जागती जलती हुई प्रत्ज्वलित प्रचंड एक शिखा थी यानि लौ थी दात अपने पीस कर अंतिम करोध से और अंतिम बार प्रोध से उसने अपने दात पीस कर दुशासन की छाती के लहू से अपने केशों को धो लिया था चोटी बांध ली थी केश जो तेरहे वरस से खुले और उसके ये केश तेरहे वर्षों से खुले हुए थे इन घटनाओं का यहां पर और और इन घटनाओं का और चित्य है कि इनके माध्यम से जो बात कभी पहले कह चुके कि छोटे-छोटे स्वार्थों के वशीबूत होकर हम देश के सम्मान का नाम लेते हैं शोशन से मुक्त करने का देश को ये सम्मान ये बात का नाम लेते हैं लेकिन वास्तों में उस युद्ध के मूल में देश की रक्षा का भाव नहीं होता उसके सम्मान की रक्षा का भाव नहीं होता बलकि कौन सा भाव होता है अपने प्रश्ट भूमी पर बाद की जीवन परिचय से हम रूबरू हुए और इस प्रकार हमने अपने इस सत्र में अच्छी तरह से कुरुक्षेत्र की मूल कथावत्व को समझ लिया हमने बहुत सारे पध्याशों के अर्थ भी समझे उनकी व्याख्याएं भी समझी उम्मीद करती हूँ कि ये सभी व्याख्याएं आपको समझ में आ गई होंगी और आप इन कव्याख्याओं के माध्यम से ये समझ चुके होंगे कि कवी का पुरुक्षेत्र की रचना करने के मूल में नहीं तो उत्देश आखिर व्याख्याएं हम अगले सत्र में करेंगे तब तक रतिक्षा में रहिए नमट